One good evening and welcome back to my new vlog. ये जो वीडियो है ना, ये फ्राइडे का ही वीडियो है। इससे पहले जहाँ पर व्लॉग ख़त्म हुआ था वहीं से जो है आगे ये कंटिन्यू हो रहा है। तो बच्चे ना ट्यूशन चले गए थे और बच्चों के ट्यूशन जाने के बाद फिर मैंने अपना हाथ मुँह धोया और उसके बाद मैं आ गई हूँ शाम की पूजा करने के लिए। तो बस मैं यहाँ पर शाम की पूजा करूँगी, उसके बाद पूरे घर में जो धुनी होती है ना वो दूँगी मैं। और शाम के टाइम अक्सर आपने देखा होगा कि बच्चों से भी मैं पूजा करवाती हूँ, लेकिन आजकल क्या हो रहा है ना कि बच्चों का जो ट्यूशन टाइम है थोड़ा सा लेट होता है, तो जब तक वो घर आते हैं तब तक तो काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका होता है। इस वजह से फिर इवनिंग टाइम पे पूजा मैं ही कर लेती हूँ और जिस दिन ऐसा होता है कि वो लोग टाइम पे आ गए तो फिर उस दिन वही लोग करते हैं। अब बारी आती है डिनर तैयार करने की। तो आज ना दोपहर में राजमा बनी थी और इसीलिए ये थोड़ी सी तोरी मेरी फ्रिज में रखी हुई थी, तो बस इसको मैं बनाऊंगी क्योंकि बच्चे तो राजमा के साथ ही खाएंगे रोटी और मैं और वंशिका के पापा हैं तो बस हम दोनों तोरी खा लेंगे। तो इतनी तोरी हम दोनों के लिए इनफ होती है। दो कटोरी सब्ज़ी जो है ना इसमें निकल गई थी और काफ़ी अच्छी तोरी थी, हरिद्वार की ही तोरी थी। और वहाँ की जो तोरी की सब्ज़ी होती है ना उसमें भी एक अलग सा ही टेस्ट आता है, बड़ी फ्रेश फ्रेश तोरी होती है वहाँ की। तो बस यहाँ पर मैंने जो है सब्ज़ी कट कर ली है और अब फटाफट से जो है तोरी में लगा देते हैं तड़का। तो मैंने छोटी वाली कढ़ाई ली है इसके लिए और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस वाली सब्ज़ी को बनने में, बहुत झटपट से तैयार हो जाती है क्योंकि बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाना होता है। और सरसों का तेल ले लिया है मैंने और वही जो सिंपल मेरी रेसिपी है आप लोगों को पता ही है, इसमें थोड़ा सा मैं राई के दाने डाल दूँगी और साथ में अभी जो भी तोरी मैंने कट की है वो मैंने इसमें डाल दी है। और अब जो ड्राई मसाले होते हैं वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी और बस इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे से इसका सारा पानी सूख नहीं जाता, क्योंकि हम लोगों को ना सूखी सूखी से तोरी अच्छी लगती है और हाँ जब चावल के साथ खानी होती है तो फिर थोड़ी सी गीली अच्छी लगती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये सारे मसाले जो हैं इसमें डाल दिए हैं, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और इसको जो है ढक के पकने देंगे। तो हद से हद पाँच से सात मिनट में तोरी की सब्ज़ी बनके हो जाती है बिल्कुल तैयार। तो इधर मैंने सब्ज़ी चढ़ा दी है और फटाफट से मैं अब रोटियां भी बनाऊंगी। तो आ, मेरा ये था कि आ, मैं फटाफट से जो है ना बहुत ज़्यादा देर खड़ी ना रहूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा देर खड़ी रहती हूँ ना मैं तो मुझे थोड़ा सा दिक्कत होनी शुरू हो जाती है अभी। तो इस वजह से मुझे फटाफट से काम करना होता है। और लंच आज हस्बैंड ने बना दिया था तो मुझे काफ़ी ज़्यादा रिलीफ भी मिल गया था उस चीज़ से। तो अभी मुझे बहुत ज़्यादा कुछ तो बनाना नहीं था क्योंकि मैंने एक्स्ट्रा में चावल भी बनाए हुए ही थे, तो बहुत ज़्यादा रोटी भी नहीं सेकनी है। तो बस घूमते घूमते यहाँ पर मुझे आप लोगों को कुछ बताना है। तो पता क्या हुआ है, अभी कल ही का शायद वीडियो है, कल या परसों का वीडियो होगा, जिसमें कि एक कमेंट आया था कि आप अपने बच्चों को जो है ना चम्मच क्यों नहीं देते हैं खाने के लिए, वो हाथ से खाते हैं। और इससे पहले भी कई बार ये कमेंट आता है कि हाथ से बच्चों को आप क्यों खाने के लिए देती हैं, उनको चम्मच से खाना खाना सिखाइए।
तो मैं उन लोगों को एक बात बोलना चाहती हूँ कि हम लोग उत्तराखंड से हैं, हम लोग पहाड़ी हैं और हम पहाड़ी ना हाथ से ही खाना खाना पसंद करते हैं। हम लोगों को, हमने बचपन से ही कभी स्पून से खाना नहीं खाया है। हाथ से खाना खाने के बहुत सारे रीज़न होते हैं और इसका अपना एक साइंटिफिक रीज़न भी होता है। आप चाहे तो गूगल में सर्च कर लीजिएगा। और चीज़ हमेशा से चलती आई है, बचपन से चलती आई है, तो किसी के लिए उसको बदलने की क्या ज़रूरत है। और आप ये बताइए, हाथ से खाना खाने में आपको क्यों बुराई लगती है? जो लोग ऐसे बोलते हैं मैं उनके लिए पूछ रही हूँ कि क्या बुराई है हाथ से खाना खाने में। हाथ से खाना कोई आज से नहीं खाया जाता है, बहुत पुराने टाइम से हाथ से ही खाना खाया जाता है। और साउथ में आप कहीं भी चले जाइए, किसी भी बड़े से बड़े होटल में चले जाइए, लोग हाथ से ही खाना पसंद करते हैं। तो हाथ से खाया गया खाना एक अलग ही उसका जो है टेस्ट होता है और काफ़ी सारे रीज़न्स होते हैं हाथ से खाना खाने के लिए। इसी यही एक रीज़न है कि मैं विदांश को भी अभी हाथ से ही खाना खाने के लिए फ़ोर्स करती हूँ। वो स्पून से खाता था पहले, लेकिन अब मैं उसको मैं सिखाती हूँ कि नहीं बेटा, स्पून से नहीं, हाथ से खाओ। वो बात कभी अलग की होती है कि कुछ चीज़ें चम्मच से ही खाई जाती है, लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है ना, दाल चावल ऐसी चीज़ें ना हम लोग हाथ से ही खाते हैं। और यही रीज़न है कि मैं अपने बच्चों को स्पून नहीं देती हूँ। अच्छा, यहाँ पर ना मैं आप लोगों से नेक्स्ट डे मॉर्निंग मिल रही हूँ, मतलब कि ये सैटरडे मॉर्निंग है और बस सुबह ना फटाफट से जो है अपना मैं क्लीनिंग में लग गई हूँ। आज थोड़ा सा लेट हो गया था और अक्सर ही आप लोगों को पता है सैटरडे संडे लेट होता ही है। और बस यहाँ पर मैं अभी ये सारे ब्लैंकेट्स वगैरह उठा के ना इनको अलग वाले रूम पे रख के आ जाऊँगी। और बच्चे चले गए थे दोनों नहाने धोने के लिए और आज जो है नाश्ते में दोनों बच्चों ने सुबह मैगी खाई थी, क्योंकि मुझे लेट हो गया था उठने में। उसके बाद वंशिका के पापा ने बोला कि अभी क्या है ना कि हम लोग सीधे लंच ही करेंगे, तो नाश्ते का मत चक्कर रखो। तो मैंने कहा ठीक है फिर तो, लेकिन बच्चों को तो हम लोग भूखा नहीं रख सकते थे, तो फिर इसलिए वंशिका ने अपने लिए और अपने भाई के लिए मैगी बना ली थी। तो इतना काम जो है वंशिका भी कर देती है। तो बस यहाँ पर जो है मैंने ये वाला रूम सही कर दिया है, ठीक ठाक सा कर दिया है और यहाँ की बेडशीट वगैरह अच्छे से जो है सेट कर दी है। बाकी का जितना भी सामान होता है ना एक्स्ट्रा का, वो मैं दूसरे रूम में रख के आ जाती हूँ, क्योंकि वो वाला रूम आपको पता ही है कि अभी फ़िलहाल वो बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। इवन आज ना सुबह से ही जो है बादल लग रहे थे, तो सुबह उठे, सुबह उठने के साथ ही इतना अच्छा मौसम लग रहा था ना, मतलब वो फील आ रही थी जैसे सर्दियों की स्टार्टिंग में आती है ना, शायद बारिश की वजह से आ रही होगी, लेकिन अभी ना हवाओं में वो वाली ठंडक होने लगी है। तो हर मौसम में ना मतलब जैसे जैसे मौसम चेंज होता है ना, वो फीलिंग ना जाने क्यों अपने आप से आने लग जाती है। और मैं सच बताऊँ, मुझे तो जैसे सुबह ठंडी ठंडी सी हवा चलती है ना, तो बचपन की चीज़ें याद आती है। जैसे बचपन में हम लोगों को फ़ील होता था और कुछ टाइम ऐसा होता था कि उस टाइम पे हम लोग एग्ज़ाम देते थे, तो वो सारी चीज़ें याद आ जाती है ऐसे मौसम को देख के। अच्छा, किस किस को ना इस तरीके से बचपन की चीज़ें याद आ जाती है, अपने टीनेजर की चीज़ें याद आती है, मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। तो देखिए यहाँ पर जो है ना फटाफट से मैंने लगा लिया है झाड़ू और बस झाड़ू लगाने के बाद जो है मैं पूरे घर में पोछा लगाऊंगी। और आज हस्बैंड ने बोला था कि लंच मैं बनाऊंगा, तो अभी फ़िलहाल जो है ना <laughs> थोड़ा बहुत काम वही कर रहे हैं मतलब जैसे सुबह की चाय भी आज उन्होंने ही बना के दी थी, फिर लंच भी उन्होंने ही बना दिया, क्योंकि चीज़ से मुझे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। और अभी कुछ कमेंट आएँगे कि आप दिखाते तो हो नहीं कि आपके हस्बैंड आपकी हेल्प भी करते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसे कमेंट आते हैं कि आपके हस्बैंड तो आपकी कोई हेल्प नहीं करते, कभी दिखते नहीं हैं। तो वो दिखते इसलिए नहीं हैं क्योंकि दिखाती नहीं हूँ मैं, और अच्छा भी नहीं लगता कि हस्बैंड किचन में हो और आप बार बार आ, मतलब उनको <laughs> दिखा रहे हो कि अभी वो ये काम करे, क्योंकि ना देखिए इस दुनिया में ना दोनों तरीके के लोग हैं। तो जिनको नेगेटिव बोलना होता है ना वो हर चीज़ में नेगेटिविटी ढूंढेंगे ही ढूंढेंगे। अभी मैं किचन में ज़्यादा दिखाऊंगी तो बोलेंगे कि अपने हस्बैंड से काम करवाती हो, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो जाती है। इस वजह से बहुत कम कभी-कभी जो है मैं उनकी थोड़ी बहुत क्लिप जो है ले लेती हूँ, जब वो भी तब जब उनकी मर्ज़ी होती है। तो बस यहाँ पर देखिए पूरे घर में लगा लिया है पोछा, और ये काम करते करते काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था, मतलब साढ़े बारह मुझे आराम से बज गए थे। तो आज का काम मतलब धीरे धीरे ही हुआ है, बट वही है कि छुट्टी के दिन ऐसा ही होता है। छुट्टी के दिन ना ये बिस्तर में अजगर की तरह लौट रहे हैं दोनों के दोनों, बस नाश्ता किया और अजगर की तरह फैल गए दोनों, है ना। पढ़ाई नहीं करनी है, एग्जाम शुरू होने वाले, करनी है?
करनी तो है।
कब करोगे?
आज ही करेंगे।
आज ही करोगे? कोई वक्त है उसका? अभी तो फिलहाल ये देखिए टीवी चल रहा है।
वेडनेसडे को एग्ज़ाम तो अभी।
अच्छा, तो कितनी देर और देखना है टीवी?
अभी आज छुट्टी है। अगर मैं संडे को स्टार्ट करूँ तो मेरे पास दो तीन दिन रहेंगे करने के।
अच्छा चलो देखते हैं कितना पढ़ाई करते हो तुम, है ना?
हाँ।
हाँ ठीक है चलो। और भाई फाइनली हम लोगों ने ना अब सब्जियां लगाना शुरू किया है। तो ये जो दोनों गमले दिख रहे हैं ना, एक में पालक लगाई हुई है और एक में है लहसुन। अब देखते हैं होता है कि नहीं। और वो देखिए वो बैंगन लगाया हुआ है, बैंगन के पेड़ लगाए हैं, एक ये पेड़ है, एक पेड़ ये है और दो ये हैं। तो ये तो कुछ ये वाला शायद ख़राब हो गया है और ये हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है ना मैं आ चुकी हूँ नहा धो के। इससे पहले मैंने आप लोगों को जो दिखाया कि हमने सब्ज़ी वगैरह लगाई हुई है, तो अगर वो हुई तो आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग लगाते तो हैं और थोड़ी बहुत पौध भी आ जाती है, लेकिन ना फिर वो बढ़ती नहीं है आगे। तो इस वजह से आप लोगों के साथ चीज़ें पूरी शेयर नहीं कर पाती हूँ। तो इस बार पालक वगैरह हमने लगाया हुआ है, तो देखते हैं अगर होंगे तो आप लोगों के साथ मैं ज़रूर शेयर करूँगी। तो बस यहाँ पर आ गई हूँ नहा धो के, थोड़ा सा स्किन केयर कर लिया है, क्योंकि वही होता है सुबह सुबह अगर हो गया तो हो गया, वरना पूरे दिन फिर आलस में निकल जाता है। और अभी यह है शाम का टाइम और हस्बैंड बना रहे हैं चाय। तो जब वो चाय बना रहे थे ना, उससे पहले ये जो दूध वाला बर्तन था ना, इसकी मलाई वो ट्रांसफ़र कर रहे थे, तो उसमें ना एक्स्ट्रा दूध भी गिर गया था, तो बस वही दिखा रहे हैं। और जब तक वो बना रहे थे चाय, तो यहाँ पर मैंने सुबह ही कपड़े लगाए थे बट सुखाए नहीं थे। तो आज तो धूप भी नहीं थी, बट मेरा मन नहीं हो रहा था। आजकल मेरा कामों में थोड़ा सा कम ही मन लगता है।
तो जब आप दवाई खाते हो ना कुछ तो आपके ना मूड बड़े स्विंग्स होते हैं तो मेरे साथ भी ऐसा ही हो रहा है। मेरे मूड बहुत ज़्यादा स्विंग्स हो रहे हैं इस टाइम पे। तो कभी तो ऐसा लगता है कि बस मैं लेटी रहूँ, कुछ काम ना करूँ, कभी ऐसा लगता है कि बस मैं काम ही करती रहूँ। तो ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही है आजकल। तो आज मेरा मन नहीं हो रहा था तो बस फिर मैं इवनिंग में आई हूँ और यहाँ पर फटाफट से कपड़े डाल दूँगी। इतनी देर में हस्बैंड चाय बना के ले आए थे और मेरा भी कॉल आ गया था, मेरी सिस्टर इन लॉ का कॉल, वही तबीयत वगैरह पूछने के लिए। तो बस अभी हम लोग यहाँ पर बैठ के आराम से शाम की चाय पियेंगे और इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का भी एंड करूँगी मैं। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक ले bye bye and take care.